हर इंसान का एक डिज़ायर होता है जिससे वो किसी भी कंडीशन में पूरा करना चाहे, लेकिन आज की हमारी स्टोरी में हम एक ऐसे इंसान के बारे में जानेंगे जिसका डिज़ायर एक High School girl के हाथों मारे जाने और अपनी इस फैंटेसी को पूरी करने के लिए वो किस हद तक जा सकता है, ये हमें आज की हमारी स्टोरी में पता चलेगा। मूवी की शुरुआत होती है दो High School girls को दिखाते हुए जिनका नाम आओई और ससाकी होता है। और यहाँ पर हम आओई को थोड़ा सा परेशान देखते हैं, जिसके बाद ही दोनों अपनी क्लास में जाते हैं जहाँ पर इनके सभी क्लासमेट स्कूल में आए एक न्यू टीचर के बारे में बातें कर रहे थे। कुछ देर के बाद स्कूल की असेंबली शुरू होती है जहाँ पर प्रिंसिपल सभी स्टूडेंट्स को उनके न्यू सेमेस्टर में अच्छे से पढ़ाई करने की सलाह देते हैं। और प्रिंसिपल के जाने के बाद स्टेज पर हारुटो नाम का टीचर आता है जो कि उस स्कूल में न्यू ज्वाइन हुआ था और उन लोगों को वो जापान की हिस्ट्री पढ़ाएगा। अब जैसे ही वो माइक पर बोलना शुरू करता है सभी स्टूडेंट्स एक्साइटेड हो जाते हैं, जिन्हें देखकर ऐसा लग रहा था कि ये सभी हारुटो की तरफ काफी अट्रैक्टेड हो रहे हैं। असेंबली के खत्म होने के बाद हम ससाकी और आओई को देखते हैं, जहां आओई एक टैंक में तैर रही मछली को देख रही थी और बोलती है कि ये फिश आज शाम तक मर जाएगी और उसे ऐसा करते हुए देखकर हमें लगता है कि मानो वो फ्यूचर देख सकती हो। फिर ये दोनों अपनी क्लास अटेंड करने के लिए जाती हैं और क्लास के खत्म होने के बाद बाहर बोर्ड पर लगे एक आर्टिकल से ससाकी को स्कूल में होने वाली High School के स्टूडेंट्स के एक प्ले के बारे में पता चलता है, जिसमें पार्टिसिपेट करने के लिए ससाकी काफी एक्साइटेड थी। स्कूल के बाद ये दोनों घर जाने के लिए निकल जाती है, लेकिन आओई की नजर उस फिश टैंक पर पड़ती है जिसके अंदर वो मछली सच में मर गई थी और ये इंसिडेंट काफी वियर्ड था। फिर ये दोनों उस मछली को दफना देती हैं, जिसके बाद हम हारुटो का एक इंटरव्यू दिखाया जाता है जिसमें वो अपनी मदर के बारे में बता रहा था कि कैसे वो हारुटो को एक टॉय शॉप के आगे छोड़कर चली गई थी। प्रेजेंट में हमें हारुटो का लैपटॉप दिखाया जाता है जिसमें वो लिख रहा था to be killed. फिर हमें हारुटो की पास्ट लाइफ दिखाई जाती है जब वो एक High School स्टूडेंट हुआ करता था। घर लौटते समय बस में वो एक लड़की को देखता है जिसे देखने के बाद ही उसके अंदर किसी High School की लड़की के हाथों मारे जाने का डिजायर उसे परेशान करने लगता है। इसी के चलते हम देखते हैं कि वो लड़की हारुटो को मारने की कोशिश कर रही थी, पर थोड़ी ही देर में उसका ये सपना टूट जाता है और वो लड़की अपने स्टॉप पर उतरकर अपने घर के लिए निकल जाती है। इसके बाद से ही हारुटो अपने इसी डिजायर के साथ बड़ा होता है और अपनी इस फैंटेसी के बारे में अच्छे से जानने के लिए एक क्लिनिक में कुछ साल के लिए साइकोलॉजिस्ट बन जाता है। सीन अब प्रेजेंट में आता है जहाँ पर हारुटो एक टीचर था और वो अपने एक स्टूडेंट के पास जाता है, जहाँ उससे बात करते समय स्टूडेंट उसे बताती है कि वो स्कूल में होने वाले High School प्ले पर एक स्क्रिप्ट लिख रही है, जिसे सुनकर हारुटो काफी खुश होता है। अगले दिन हारुटो अपने सभी स्टूडेंट्स के साथ एक ट्रिप पर जाता है। फिर ये सभी एक गुफा को एक्सप्लोर करते हैं जहाँ हारुटो ससाकी को बताता है कि ये गुफा इस दुनिया से दूसरी दुनिया में जाने का एक रास्ता है और हारुटो की ये बात ससाकी को काफी वियर्ड लगती है, पर वो इसे इग्नोर करती है। सीन अब आओई पर आता है जो कि हॉस्पिटल में एडमिट थी और उसे मिलने के लिए ससाकी आती है। अब ये दोनों जब बातें कर ही रहे थे तभी आओई को अर्थक्वेक के आने का एहसास होता है, जिसके बारे में वो ससाकी को बताती है और यहाँ ये क्लियर हो जाता है कि आओई की सेंसेस किसी नॉर्मल इंसान के कंपैरिजन में बहुत ही ज़्यादा है। उसे फ्यूचर में होने वाली घटनाओं के बारे में भी पहले से ही पता चल जाता है। उसी रात हम हारुटो को देखते हैं जो कि अपने डॉग को पार्क में ट्रेन कर रहा था और यहाँ उसे ससाकी भी नजर आती है जो कि अपनी ट्रेनिंग कर रही थी। फिर अगले सुबह हारुटो उस लड़की की लिखी हुई स्क्रिप्ट पढ़ता है जो कि उसे काफ़ी ज़्यादा पसंद आती है और वो उसे एमिली के रोल के लिए सिलेक्ट कर लेता है। फिर वो उस लड़की का ऑडिशन लेते हुए उसे कैथरीन नाम को बार बार पुकारने के लिए कह रहा था और उसकी वॉइस को रिकॉर्ड कर लेता है। फिर वो उसी रात दोबारा से उस पार्क में जाता है जहाँ वो अपने डॉग को ससाकी पर अटैक करने के लिए बोलता है। इसके बाद वो स्पीकर में उसे रिकॉर्डेड वॉइस को प्ले करता है जिसे सुनकर ससाकी आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है और उस डॉग को जान से मार डालती है। असल में ससाकी को मल्टीपल पर्सनालिटी डिसऑर्डर है जिस वजह से उसकी बॉडी में 3 पर्सनालिटीज़ हैं। पहली पर्सनालिटी ससाकी की, दूसरी पर्सनालिटी काओरी की और तीसरी कैथरीन की। और इन सब में से कैथरीन सबसे ज़्यादा पावरफुल है, इसलिए हारुटो ने कैथरीन नाम की रिकॉर्डिंग सेव की ताकि वो ससाकी के अंदर कैथरीन को बाहर ला सके। और कैथरीन नाम को बार बार सुनते ही ससाकी कैथरीन में बदल गई और उसने उस डॉग को मार दिया जो कि उस पर हमला करने वाला था। और क्योंकि हारुटो भी एक High School girl के हाथों मारा जाना चाहता था और उसे वही लड़की मार सकती है जो कि उससे ज़्यादा पावरफुल हो, इसीलिए चेक करने के लिए उसने अपने डॉग को मरवा दिया ताकि वो जान सके कि कैथरीन कितनी पावरफुल है। और इस सब के बारे में उसे इसीलिए पता चल पाया था क्योंकि उसने एज अ साइकोलॉजिस्ट कुछ सालों तक काम किया था। अगले दिन स्कूल में सभी स्टूडेंट्स घबरा जाते हैं क्योंकि उनके क्लासरूम में हारुटो का डॉग मरा पड़ा था, जिसे देखकर हारुटो सबको संभालता है और उन सभी को क्लासरूम से बाहर जाने के लिए बोलता है। फिर हम बाकी स्टूडेंट्स को देखते हैं जो कि ससाकी को डॉग किलर समझकर उसे टीज कर रहे थे और उनके इस बर्ताव से उसे काफ़ी गुस्सा आ जाता है। वो एक लड़की पर अटैक कर देती है जिन्हें लड़ता हुआ देख हारुटो वहां पर आ जाता है और उन्हें अलग करता है। फिर वो उन सभी स्टूडेंट्स को समझाता है कि ससाकी ने उस डॉग को नहीं मारा, जिसके बाद वो सभी को उसे सॉरी बोलने के लिए बोलता है। सीन अब असेंबली का आता है जहाँ पर प्रिंसिपल सभी स्टूडेंट्स को उनके काउंसलिंग टीचर से मिलवाता है। सात्सुकी इन सभी स्टूडेंट्स के काउंसलर थी और जब वो स्टेज पर आकर खुद को इंट्रोड्यूस करती है तो सभी बच्चे उसे देखकर काफ़ी खुश होते हैं। फिर हम सात्सुकी और हारुटो को एक होटल में बात करता हुआ देखते हैं जहाँ हमें पता चलता है कि ये दोनों कुछ साल पहले रिलेशनशिप में थे, पर सात्सुकी के शक की वजह से इन दोनों को आपस में ब्रेकअप करना पड़ा। फिर हम क्लास में हो रही वोटिंग को देखते हैं जिसमें ससाकी को कैथरीन का रोल प्ले करने के लिए दिया जाता है और फिर बाकी स्टूडेंट्स को भी उनके रोल बांट दिए जाते हैं। अब सभी लोग होने वाले प्ले की तैयारियों में लग जाते हैं। फिर हम ससाकी, सात्सुई, आओई और योशियो को एक जगह पर बात करता हुआ देखते हैं जहां पर आओई को अर्थक्वेक के आने के विजन्स आने फील होने लग जाते हैं, जिसके कारण सभी लोग काफी घबरा जाते हैं। और कुछ ही टाइम के बाद वहां पर एक बहुत ही हाई फ्रिक्वेंसी का अर्थक्वेक आता है जिसके चलते ससाकी के अंदर की दूसरी पर्सनैलिटी काओरी जिंदा हो जाती है, जो देखकर सात्सुकी काफी डर जाती है और एक काउंसलर होने के नाते वो काओरी से बात करने की कोशिश करती है पर वो वहीं पर बेहोश हो जाती है, जिसके कुछ ही देर बाद ससाकी नॉर्मल हो जाती है। दूसरी तरफ टीचर हारुटो अपने डिजायर के चलते काफी परेशान हो रहे थे और हमें एक बार फिर से हारुटो की पास्ट लाइफ दिखाई जाती है जिसमें वो सात्सुकी के साथ था और एक 8 साल की बच्ची का केस पढ़ रहा था जिसने अपने पिता को काफी बेरहमी से मार डाला था। फिर हमें उस केस के बारे में और भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दिखाई जाती है जिसमें हम देखते हैं कि उस 8 साल की बच्ची का पिता उसे अब्यूज़ किया करता था, जिसके चलते उसने एक दिन अपने पिता का दम घोट के उसे मार डाला। फिर उस बच्ची को ट्रीट करने के लिए चाइल्ड केयर NGO अपने साथ ले गया, और यहाँ पर उस बच्चे को हारुटो ट्रीट करता है क्योंकि उस टाइम वही उस क्लिनिक के अंदर साइकेट्रिस्ट था। अब वो यहाँ पर इस केस को डीपली समझने की कोशिश करता है। तब उसे पता चलता है कि जिस टाइम उस बच्चे का पिता उसे अब्यूज कर रहा था उस वक्त टेलीविजन पर किसी सीन में एक लेडी बार बार कैथरीन नाम को पुकार रही थी और इसी वजह से वो बच्ची कैथरीन नाम से पोजेस्ड हो गई और उसने अपने पिता का कत्ल कर दिया, जिससे हम लोग समझ पाते हैं कि वो बच्ची और कोई नहीं बल्कि ससाकी थी, जिसे बचपन से ही मल्टीपल पर्सनालिटी डिसऑर्डर था। और जब वो बार बार कैथरीन नाम को सुनती है तो वो कैथरीन में ही कन्वर्ट हो जाती है, जिसके बाद वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल हो जाती है। और यही रीज़न है कि हारुटो को उसके बारे में इतना सब कुछ पहले से ही पता था। प्रेजेंट में हम सात्सुकी को आओई के काउंसलिंग लेते हुए देखते हैं, जहाँ वो उसे उस दिन के इंसिडेंट के बारे में पूछती है जिस दिन ससाकी ने हारुटो के डॉग को मार डाला था। जहाँ आओई सात्सुकी को बताती है कि उस दिन हारुटो ने जानबूझकर अपने डॉग को ससाकी के ऊपर अटैक करने के लिए छोड़ा था ताकि वो जान सके कि क्या ससाकी अभी भी मल्टीपल पर्सनालिटी डिसऑर्डर से पीड़ित है, ताकि वो उसकी थर्ड पर्सनालिटी कैथरीन की हेल्प से अपने डिज़ायर को पूरा कर सके और एक High School girl के हाथों मारा जा सके। सीन अब सीधा उस दिन पर आता है जिस दिन प्ले होने वाला था, जहाँ सभी लोग काफ़ी इंजॉय कर रहे थे। सात्सुकी यहाँ पर हारुटो के पास आकर उसे पर्सनली मिलकर कुछ बात करने को बोलती है। फिर हम इन दोनों को एक क्लासरूम में देखते हैं। सात्सुकी यहाँ पर हारुटो के लिए कॉफ़ी बनाती है जिसके अंदर वो बेहोशी की दवा मिला देती है। फिर वो उसे उन दोनों के 9 साल पुराने रिलेशनशिप के बारे में बताती है, जहाँ एक दिन सात्सुकी जब हारुटो के फ़ोन को चेक कर रही थी तो उसे बहुत सी जगह पर कैथरीन नाम मिला, जिसे देखकर सात्सुकी को डाउट हुआ कि शायद हारुटो किसी दूसरी लड़की के साथ रिलेशनशिप में है। फिर सात्सुकी ने हारुटो की पेन ड्राइव की डिटेल्स को अपने लैपटॉप के अंदर सर्च किया, जिसमें उसे एक हिडन फोल्डर के थ्रू हारुटो की डिजायर के बारे में पता चला, जिसमें लिखा हुआ था कि हारुटो कैथरीन नाम की एक High School लड़की के हाथों मारा जाना चाहता है। प्रेजेंट में हारुटो सात्सुकी के मुंह से ये सब सुनता है तो वो कहता है कि हाँ तुम सही कह रही हो, मैं कैथरीन के हाथों मारा जाना चाहता हूँ और कैथरीन ससाकी के अंदर छिपी हुई थर्ड पर्सनैलिटी है जिसे मैं आज जिंदा करूंगा और उसको फोर्स करूंगा कि वो मुझे मार डाले। ये सब कहते हुए हारुटो सात्सुको को एक पेन ड्राइव देता है। फिर वो उसे बोलता है कि मैंने मरने के बाद अगर ससाकी के ऊपर मेरे कत्ल का आरोप आता है तो तुम इस पेन ड्राइव में छुपे हुए सबूतों के दम पर ही प्रूव कर देना कि ससाकी निर्दोष है और वो मेरी ही फैंटेसी थी जिसके चलते मैं ससाकी को मजबूर किया कि वो मुझे मार डाले। जिस चीज़ से हमें पता चलता है कि वो वैसे बुरा इंसान नहीं है, बस वो अपने डिज़ायर को पूरी करने की वजह से परेशान है और अपने डिज़ायर को पूरा करने के लिए वो ऐसा करने पर मजबूर है। ये सब बोलकर हारुटो वहाँ से जाना चाहता है और हम देखते हैं कि सात्सुकी बेहोश होने लगी है क्योंकि वो कॉफ़ी जिसके अंदर सात्सुकी ने बेहोशी की दवा मिलाई थी वो हारुटो ने मौका पाकर बदल दी थी, जिसके चलते सात्सुकी खुद ही वहाँ पर बेहोश होकर गिर जाती है। फिर हारुटो अपने स्टूडेंट के पास उन्हें प्ले के लिए गुड लक बोलने के लिए जाता है और जैसे ही शो के शुरू होने का टाइम होता है तो हम देखते हैं कि स्टेज पर पर्दा नहीं खुलता, जिसके चलते सभी लोग काफ़ी परेशान हो जाते हैं। और ऐसा देखते हुए हारुटो अपनी एक स्टूडेंट की मदद से उस पर्दे को मैनुअली खोल देता है और प्ले शुरू होता है। दूसरी तरफ सात्सुकी को होश आ जाता है और वो युसुकी और आवी को हारुटो के डिजायर के बारे में बता देती है, जिसके बाद वो सभी उसे बचाने के लिए निकल जाते हैं। इधर हारुटो अपनी एक स्टूडेंट को गले लगाता है ताकि ससाकी उसे ऐसा करते हुए देख ले और वो गुस्से में आकर अपनी तीसरी पर्सनालिटी कैथरीन के अंदर कन्वर्ट हो जाए। अब जैसे ही ससाकी उसे ऐसा करते हुए देखती है तो उसे काफ़ी बुरा लगता है और वो अपनी दूसरी पर्सनालिटी काओरी में बदल जाती है, जो देखकर हारुटो उसे ऊपर ले जाता है जहाँ वो उसका गला दबाने लगता है ताकि काओरी कैथरीन के अंदर बदल जाए। और ऐसा करने के दौरान ही नीचे चल रहे प्ले के अंदर एक लड़की बार बार कैथरीन के नाम को पुकार रही थी, जो सुनकर काओरी कैथरीन में कन्वर्ट हो जाती है और वो हारुटो पर हमला करते हुए उसका दम घोटने लगती है। यहाँ वो हारुटो को मारने ही वाली थी, पर तभी वहाँ पर सात्सुई आओई और युसुकी के साथ आ जाती है, जो कि कैथरीन को ऐसा करने से रोक लेते हैं। युसुकी यहाँ पर हारुटो को संभालता है, जो कि अपनी डिजायर पूरी ना होने की वजह से आउट ऑफ कंट्रोल हो गया था। और इधर आओई कैथरीन को दोबारा से नॉर्मल करने की कोशिश करती है ताकि वो अपनी रियल पर्सनैलिटी ससाकी में वापस आ जाए, जिस बीच हारुटो युसुकी से खुद को आज़ाद कर लेता है और ससाकी की तरफ बढ़ता है, पर तभी वहां पर लगी एक लकड़ी का हिस्सा टूट जाता है, जिसकी वजह से हारुटो उसी रस्सी के साथ जो कि उसके गले में फंसी हुई थी नीचे गिर जाता है और दम घुटने की वजह से वहीं पर उसकी मौत हो जाती है। अब हमें कुछ दिनों बाद का सीन दिखाया जाता है जिसमें हम हारुटो को एक हॉस्पिटल में देखते हैं जो कि उस इंसिडेंट में जिंदा बच गया था और उसकी केयर अब सात्सुकी कर रही थी। पर उस इंसिडेंट के बाद हारुटो की मेमोरी चली गई थी और सात्सुकी धीरे धीरे उसे उसकी मेमोरी रिगेन करने में मदद कर रही थी, जहां पर फिलहाल तो अब सब कुछ नॉर्मल हो गया था। पर कुछ टाइम बीत जाने के बाद हारुटो फिर से अपनी मेमोरी के साथ साथ अपने डिजायर को भी याद करने लग जाता है और इसी के साथ हमारी मूवी यहीं पर खत्म होती है। तो गाइस ये थी इस फिल्म की कहानी जिसमें हारुटो का एक अजीब सा डिजायर होता है कि वो एक हाई स्कूल की लड़की के हाथों मारा जाना चाहता है। हालांकि अपने इस डिज़ायर को पूरा करने के लिए उसने काफ़ी मेहनत की थी और एक फुल प्रूफ प्लान भी बनाया था, लेकिन उसका ये डिज़ायर पूरा नहीं हो पाता और वो बच जाता है। लेकिन मूवी के आखिर में जब उसे फिर से चीज़ें याद आने लग जाती हैं तो उससे अपना डिज़ायर भी याद आता है और हो सकता है कि वो फिर से ऐसी कोई हरकत करे अपने डिज़ायर को पूरा करने के लिए। इसी ओपन एंडिंग के साथ ही मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो गाइस ये थी आज की वीडियो एंड I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को लाइक कर कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आप लोगों से मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।